सौर मंडल के बाहर एक ग्रह है WASP-76B जिसे एक्सो प्लैनेट भी कहा जाता है वग्यानिकों का अनुमान है कि WASP-76B पर लोहे की बारिश और इंद्रधनुष बनने जैसी घटना भी होती है जिसे ग्लोरी कहते हैं इस तरह की घटना को अभी तक सौर मंडल के बाहर डिटेक्ट नहीं किया गया था वग्यानिकों के मताबिक WASP-76B गैस का गोला है और हमारे प्रत्वी से 637 प्रकाश वर्ष की दूरी पर है इसे 2013 में खोजा गया था यहां अपने पैरेंट येलो स्टार से सर्फ 4.8 करोड़ किलोमीटर की दूरी पर है इस स्टार का द्रव्यमान सूर्य से लगभग 1.5 गुना और चोड़ाई 1.75 गुना है कहा जाता है कि लोहे की बारिश का कारण ग्रह की अपनी होस्ट स्टार से नजदी की है जिसकी वज़ा से ग्रह को लगादार दिन के उजाने का सामना करना पड़ता है साथ ही तापमान 2400 डिग्री से उपर पहुंचाता है जो धातूओं को वाशिप्त करने के लिए परयाप्त है व्यूरो रिपोर्ट डैनिक भासकर हाँ तो नमस्कार दोस्तो दोस्तो जैसे कि आप वीडियो में देख चुके हो कि जो डबलू ए एस पी 76 बी जो घरह है वहाँ पर लोहे की बारिस होती है और दोस्तो इस गरह से समद्दित कुछ मेहत्त पुझान करिये वो अपन और देख लेते हैं तो दोस्तो वीडियो का अपलाच तक अविश्य देखें दोस्तो डबलू ए एस पी 76 बी जो घरह है यह है एक गेस का गोला है जिसकी खोज 2013 में की गई थी दोस्तो यह परत्वी से 637 परकास वर्ष दूर इस्तित है ठीक है डबलू ए एस पी 76 बी की पेरेट यलो इस्टार से दूरी 4.8 करोड किलोमेटर है ठीक है जो यह इस्टार है एक तारा है उससे 4.8 करोड किलोमेटर की दूरी पर यह इस्तित है ठीक है पेरेट यलो इस्टार का द्रवमान सूर्य से लगबग 1.5 गुणा अधिक है ठीक है और दोस्तों जो ये घरय है ये जो गेस का गोला है वहाँ पर लोहे की बारिस होती है ये किस प्रकार होती है आगे देखते हैं WASP-76B गेस का गोला है और हमारी परत्वी से 636 परकास वर्ष की दूरी पर इस्तित है इसे 2013 में खोजा गया था ये है अपने पेरेट यलो इस्टार से सिर्फ 4.8 करोड किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है इस इस्तार का दर्वयमान सूरिय से लगबग 1.5 गुना और चोड़ाई 1.5 फीजितर गुना अधिक है ठीक है आगे बढ़ते हैं होश्ट इस्तार से निकरता के कारण होती है लोहे की बारिस दोस्तो लोहे की बारिस याँ पर इस गरह या इस गेस के गोरे पर क्यों होती है क्योंकि ये होश्ट इस्तार से निकरता के कारण याँ पर लोहे की बारिस होती है वो किस परकार होती है देखते हैं लोहे की बारिस का कारण उसकी अपने होस्ट इस्टार से निक्रता है, निक्रता की वज़े से गरहे को एक तरफ लगातार दिन के उजाले का सामना करना पड़ता है, तापमान 2400 डिग्री सेल्सियस से उपर भड़ जाता है, जो धात्यों को वास्पित करने के लिए प्रयाप है, क्योंकि दोस्तों यहां का तापमान बहुत अधिक है, 2400 डिग्री सेल्सियस से उपर बढ़ जाता है, जो धात्यों को वास्पित करने के लिए प्रयाप्त है, WASP-76B पर इतने तापमान में लोहे भाप में बादल बन जाता है, लोहा भाप में बदल जाता है, ठीक है, के दोस्तों WASP-76B पर इतने ताप्मान में लोहा बाप में बदल जाता है और तेज हवाई इस लोहे वास्प को गरहे के दूसरे तरफ ले जाती है जहां हमेशा ठंडी रात रहती है इससे आइरन क्लाउड बनते हैं और लोहे की वारिस होती है के दोस्तों यहाँ पर आइरन क्लाउड बनते हैं ठीक है और लोहे की वारिस होती है तो दोस्तों आज का सेशन हमारा यहीं समापत होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंदाय तो वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को दोस्तो आप सब्सक्राइब अविशे करें दोस्तो ऐसे ही नए नए इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए जुदे रहे हैं आप हमारे यूटूब चैनल के साथ दोस्तो जल्दी नए टोपिक पर नए अंदाज में वीडियो लाएंगे तब तक जैहिन जैवर्द